Hi friends, welcome back to my channel कहानी haridwar से। मैंने आप लोगों के लिए कम्युनिटी पोस्ट किया था कि नेक्स्ट स्टोरी मैं आसाराम बापू की सुनाऊं या राम रहीम की सुनाऊं, तो ज़्यादातर लोगों ने मुझे वोट किया कि नेक्स्ट स्टोरी मुझे आसाराम बापू की सुनानी चाहिए, इसलिए आज मैं आपको आसाराम बापू की पूरी स्टोरी सुनाने की कोशिश करूंगी। आसाराम का जन्म 17 अप्रैल 1941 को बेरानी गांव, जो कि ब्रिटिश इंडिया के नवाबशाह डिस्ट्रिक्ट में था, में हुआ था। वो जन्म से बनिया थे और उनका जो बचपन का नाम था वो था आसुमल थाउमल हरपलानी। 1947 में जब इंडिया का पार्टीशन हुआ तब वो और उनकी फैमिली अहमदाबाद आ गए पाकिस्तान छोड़कर। उसके बाद आसाराम के फादर ने अपना एक कोयले का और वुड सेलिंग का बिजनेस शुरू कर दिया। वो कोयला और लकड़ी की टाल जिसे कह सकते हैं या एक छोटी सी दुकान, वो उन्होंने शुरू कर दी। कुछ समय के बाद जब उनके पिता की मृत्यु हो गई तो आसूमल ने, यानी कि उस समय आसाराम बापू का नाम था आसूमल, तो आसूमल ने वो बिज़नेस जो था वो थोड़े समय के लिए चलाया, लेकिन उसके बाद उसने वो बिज़नेस बंद कर दिया था। उन्होंने अपनी पढ़ाई सिर्फ कक्षा 3 तक की जय हिंद हाई स्कूल से। उसके बाद उन्होंने पढ़ाई भी छोड़ दी। आशाराम का एक इतिहास रहा कि वो बार-बार अपने घर से भाग जाया करते थे। एक बार वो उनकी शादी होने वाली थी, उससे 8 दिन पहले घर से भाग गए थे। उनकी शादी लक्ष्मी देवी से होने वाली थी, उसके ठीक 8 दिन पहले वो एक आश्रम में भाग गए थे। इसी तरह के एक इवेंट में जब वो घर से भागे थे तभी एक लोकल आध्यात्म गुरु जिसका नाम था लीला शाह, उसने उनको अपना शिष्य बना लिया और आसूमल को आसाराम का नाम दिया। ये जो आश्रम था ये गांधीधाम में स्थित था। तब वो 23 साल के थे। ये 7 अक्टूबर 1964 की बात है। उसके बाद उन्होंने तरह-तरह के काम किए, जैसे कि शराब बेचना, चाय बेचना, इसके अलावा साइकिलों की रिपेयरिंग करना। एक रिलीजियस लीडर बनने से पहले, यानी कि एक आध्यात्मिक गुरु बनने से पहले उन्होंने इस तरह के बहुत सारे काम किए। आसाराम की लक्ष्मी देवी से जब शादी हुई तो उसके बाद उनके 2 बच्चे हुए, एक बेटा और एक बेटी। उनके बेटे का नाम था नारायण साईं और बेटी का नाम था भारती देवी। वो हमेशा एक गृहस्थ रहे और कभी भी एक ब्रह्मचारी संत नहीं बने। उनका जो बेटा था नारायण साईं, वो भी उनके साथ आश्रम में ही काम करता रहा। उनकी ऑफिशियल बायोग्राफी लिखी जा चुकी है, जिसके अनुसार जो आसाराम थे वो अहमदाबाद 8 जुलाई 1971 को लौटे और 29 जनवरी 1972 को उन्होंने मोटेरा में एक हट का निर्माण किया। वो मोटेरा के सदाशिव आश्रम में 2 साल तक रहे। उसके बाद उन्होंने अपनी खुद की झोपड़ी उसके बगल में बना ली।
वो एक बहुत ही पॉपुलर कथावाचक बन गए थे वहाँ के लोगों में। वो अपनी जितनी भी डिस्कोर्सेज थे, अपने जितने भी उपदेश थे, अपनी जितनी भी कहानियाँ थीं, उसमें ह्यूमर को मिक्स करते थे, म्यूज़िक एंड डांसिंग को भी मिक्स करते थे। पहले तो उनके पास कथा सुनने के लिए सिर्फ उनकी सिंधी कम्युनिटी ही आती थी, लेकिन धीरे धीरे उनके पास अदर बैकवर्ड क्लासेस और दलित भी आने लगे। उनके बीच में भी वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर और वेल नोन हो चुके थे। जब वो इतने ज़्यादा पॉपुलर हो गए तो धीरे धीरे अपर कास्ट के लोग भी उनकी तरफ अट्रैक्ट होने लगे। उनका जो आश्रम था उसमें फ्री फूड मिलता था, फ्री यानी कि मुफ्त खाना मिलता था। इसके अलावा बीच बीच में कई अवसरों पर फीस्ट आयोजित किए जाते थे जिसमें बर्तन और कपड़े वगैरह गरीबों में बांटे जाते थे। उन्होंने अपनी झोपड़ी को एक छोटे से आश्रम में बदला 1973 में। जब उन्होंने ये काम किया उस समय उनके पाँच या दस ही फॉलोअर्स थे। फिर धीरे धीरे उनके थोड़े बहुत पॉलिटिकल कनेक्शन बने जिसके द्वारा उन्होंने अपने आश्रम की बढ़ोतरी करने के लिए, उसका विस्तार करने के लिए ग्रांट लिए लैंड्स के। धीरे धीरे वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर होते चले गए, यहाँ तक कि कई सारे पॉलिटिकल लीडर्स भी उनके पास आया करते थे उनका आशीर्वाद लेने के लिए। इन पॉलिटिकल लीडर्स में अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, नरेंद्र मोदी, दिग्विजय सिंह और कमलनाथ जैसे बड़े बड़े नेता भी शामिल थे। आसाराम ये दावा करते थे कि छोटे और बड़े मिलाकर उनके देश में करीब 400 आश्रम थे और इसके अलावा 18 दूसरे देशों में भी उनके आश्रम थे और करीब करीब उनके 40 मिलियंस फॉलोअर्स थे। आसाराम की जो मेन शिक्षाएं थीं वो ज़्यादातर हिंदुत्व सेंटर्ड थीं। वो ब्रह्मचर्य पर बहुत ज़्यादा जोर दिया करते थे और गुरु शिष्य के रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा महत्व देते थे। आसाराम समाज में बढ़ते हुए सेक्सुअल लिबरेशन के खिलाफ थे और कहा करते थे कि जो वेस्टर्न कल्चर को अपनाया जा रहा है इससे समाज धीरे धीरे नष्ट होता जा रहा है। वैलेंटाइंस डे के खिलाफ श्री योगी वेदांत सेवा समिति ने 14 फरवरी को मातृ पितृ पूजन दिवस घोषित किया। ये वेस्टर्न कल्चर की खिलाफत करने का एक तरीका था। उनके द्वारा चलाए जा रहे इस तरह के कदमों का उस समय प्रणब मुखर्जी ऐसे नेताओं ने भी समर्थन किया था। 2015 में छत्तीसगढ़ की जो गवर्नमेंट थी उन्होंने सारे इंस्टीट्यूशंस को ये निर्देश दिया कि 14 फरवरी को मातृ पितृ पूजन दिवस का आयोजन अपने स्कूल में कराएं, अपने इंस्टीट्यूशंस में करवाएं। 2014 में उन्होंने क्रिसमस को तुलसी पूजन दिवस भी घोषित किया ताकि क्रिसमस के सेलिब्रेशन को काउंटर किया जा सके। जो आसाराम थे वो spiritual discourses all over India organise किया करते थे। जगह जगह जाकर वो अपने भाषण दिया करते थे, अपने उपदेश दिया करते थे। इसके अलावा अपने शिष्यों को दीक्षा भी दिया करते थे और गुरु शिष्य की परंपरा का पालन करवाते थे। दिसंबर 2001 में उनके अहमदाबाद स्थित आश्रम में करीब ट्वेंटी थाउजेंड स्टूडेंट सत्संग में हिस्सा लेने के लिए आए थे। वो शुद्धि समारोहों में भी हिस्सा लिया करते थे क्योंकि वो क्रिश्चियनिटी में कन्वर्जन के खिलाफ थे। अगर उनकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की बात की जाए तो आश्रम एक आयुर्वेदिक मेडिसिन के बिजनेस को रन करता था। उनकी दो मैगजीन्स छपती थी, एक का नाम था ऋषि प्रसाद जो एक मासिक पत्रिका थी, और दूसरा था लोक कल्याण सेतु जो कि हर पंद्रह दिन में छपती थी। इन दोनों की अराउंड फोर्टीन लाख कॉपीज़ हर मंथ बिकती थी 2008 तक, या फिर हम कह सकते हैं कि जब 2008 में इनकी वैल्यू निकाली गई थी तो इसकी करीब चौदह लाख कॉपीज़ बिकती थी, जिससे उनकी एक एनुअल अर्निंग हुआ करती थी करीब साढ़े सात करोड़ रुपए की। इसके अलावा साल में तीन से चार बार गुरु पूर्णिमा के फंक्शन भी वो लोग आयोजित किया करते थे, जिसमें करोड़ों रुपए के डोनेशंस आया करते थे। फ्रंट लाइन मैगजीन ने एक बार उनके असेट्स को वैल्यू किया था 2008 में, जो कि करीब 5000 करोड़ आंकी गई थी। आश्रम का एक तरीका था कि वो जो खाली पड़े प्लॉट्स थे उन पे कब्जा कर लिया करते थे। इसके अलावा वो रिकॉर्ड्स के साथ हेरा फेरी करके भी प्लॉट्स पर कब्जा किया करते थे। पता नहीं कितने ही पेंडिंग केसेस अदालतों में आज भी पड़े हुए हैं जिसमें उनको लीगल चैलेंज किया गया है कि उनके जो आश्रम हैं वो इलीगल तरीके से ज़मीनों पर बनाए। फरवरी 2009 में गुजरात की लेजिस्लेटिव असेंबली ने यह एक्सेप्ट किया था कि सिर्फ अहमदाबाद में ही आश्रम ने इलीगली करीब 67,099 स्क्वायर मीटर की लैंड घेरी हुई है। फरवरी 2013 में सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस ने ये बताया था कि ये जो लैंड एनक्रोचमेंट है, जो ये लैंड पर कब्जा है, इसकी वर्थ करीब 700 करोड़ रुपए है। 2008 तक आसाराम के करीब 40 आश्रमों में गुरुकुलों की व्यवस्था हो चुकी थी। 3 जुलाई 2008 में दो लड़के आश्रम के रेजिडेंशियल स्कूल से यानी कि गुरुकुल से गायब हो गए। ये जो आश्रम था ये मोटेरा गुजरात में स्थित था। यहाँ के दो लड़के गायब हो गए। बाद में पेरेंट्स ने इल्ज़ाम लगाया कि जो आश्रम का एडमिनिस्ट्रेशन है उसने शुरू में इनको मना किया कि आप आश्रम के खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट ना करें, लेकिन उसके बाद भी वो पुलिस के पास गए, उन्होंने कंप्लेंट की तो पुलिस ने उन्हें बहुत ज़्यादा हरास किया और कहा कि आप आश्रम पे इस तरह से इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। 5 जुलाई 2013 को जो दोनों लड़के थे उनकी कटी फटी बॉडीज़ मिली साबरमती रिवर के किनारे पर। और यहाँ पर आश्रम में क्या चल रहा था कि कुछ अजीब सी तंत्र विद्याएं चल रही थीं कि हम अपने तंत्र विद्या द्वारा उन बच्चों को ढूंढ लेंगे, उनको लोकेट कर लेंगे, और कहीं ना कहीं उन्होंने भी वही पता बताया था जहाँ पर उन बच्चों की बॉडीज़ मिली। इस समय पब्लिक में गुस्सा फूट पड़ा, पब्लिक बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गई। ये इल्ज़ाम लगाए गए कि ये जो दोनों लड़के हैं इनको सेक्रीफाइस किया गया है, यानी कि इनकी बलि दी गई है आश्रम के द्वारा काला जादू करने के लिए।
करीब करीब इसी समय दो और लड़कों की बॉडीज़ मिली। एक छिंदवाड़ा में इनका आश्रम था, जहाँ पर करीब 370 स्टूडेंट्स रहते थे, उसके भी दो बच्चों की बॉडीज़ वहाँ पर पड़ी हुई पाई गई। उसके बाद पेरेंट्स आने लगे और अपने जो बच्चे थे उनको वहाँ से निकाल कर ले जाने लगे, आश्रम से अपने घरों को ले जाने लगे, क्योंकि जो आश्रम की अथॉरिटीज़ थी उन्होंने टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी माँ बाप और बच्चों के बीच में बंद करवाने की कोशिश की थी। जब पहले बच्चे का पोस्टमार्टम हुआ तो जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट थी उसमें ऐसा कोई भी एबनॉर्मेलिटी नहीं पाई गई। सिंपल ड्राउनिंग से यानी कि डूबने से उसकी मौत हुई थी। उसके पेरेंट्स ने उसे एक्सेप्ट कर लिया और उन्होंने आश्रम को और आश्रम की अथॉरिटीज़ को एक क्लीन चिट दे दी। लेकिन जब सेकंड बॉडी का पोस्टमार्टम कराया गया तो फॉरेंसिक जांच में पाया गया कि बहुत सारे बाइट मार्क्स यानी कि काटने के निशान थे उसकी बॉडी में। उसके बाद एक मजिस्ट्रेट लेवल की इंक्वायरी बिठाई गई। उस इंक्वायरी में कहा गया कि एक चौदह साल का बच्चा है जिसने इन दोनों बच्चों की हत्या की है। उसके बाद आश्रम को एक हफ्ते के लिए बंद कर दिया गया। उस समय नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट थी गुजरात में, तो उन्होंने जस्टिस जी के त्रिवेदी कमीशन को बिठाया और ये कहा गया कि जो मोटेरा के आश्रम में पहली दो मौतें हुई थी उनकी जांच की जाए। उनको एक टाइम लिमिट दे दी गई थ्री मंथ्स की कि थ्री मंथ्स में आप जांच करके अपनी रिपोर्ट दाखिल करें। इस कमीशन की वहाँ के हाई कोर्ट द्वारा आलोचना की गई कि ये आश्रम के प्रति बायस्ड है, ये भेदभाव का नज़रिया अपना रहा है, ये कहीं ना कहीं आश्रम से प्रभावित है। इस कमीशन की फाइनल रिपोर्ट 2013 में सबमिट कर दी गई थी, लेकिन इसे डिस्क्लोज 2019 में किया गया, वो भी स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा। इसमें क्या कहा गया था कि जो आश्रम है इसकी कोई ऐसी जिम्मेदारी नहीं थी, केवल जो आश्रम अथॉरिटीज़ थी उन्होंने थोड़ी बहुत लापरवाही की थी, इसके कारण इन दोनों बच्चों की मौत हुई। ये भी कहा जाता है कि उस समय जो मुख्यमंत्री थे नरेंद्र मोदी, उन्होंने विश्व हिंदू परिषद से कहा था कि अब वो आश्रम को किसी भी तरह से सपोर्ट ना करें। जो आश्रम के सपोर्टर्स थे उन्होंने बहुत कोशिश की कि पैचअप हो जाए मोदी जी का आश्रम से, लेकिन वो असफल रहे। विश्व हिंदू परिषद बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थी नरेंद्र मोदी के लिए कि उन्होंने आश्रम को ऐसे अबंडन कर दिया है, छोड़ दिया है, वो ऐसा बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रहे थे। मोदी ने 2013 में बीजेपी से कहा कि वो आश्रम को डिफेंड ना करें, उसका समर्थन ना करें। इसके अलावा मोदी ने एक और ऑर्डर दिया कि जितनी भी आश्रम की प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी अच्छी तरीके से इन्वेस्टिगेशन की जाए। जनवरी 2013 में एक बार आशाराम अपने अनुयायियों को संबोधित कर रहे थे, तब उन्होंने 2012 के दिल्ली गैंग रेप विक्टिम पर कुछ कमेंट किए। उस समय निर्भया केस हुआ था, तो आसाराम ने कहा कि जो विक्टिम थी, जो लड़की थी, वो उतनी ही दोषी है जितने कि उसके रेपिस्ट हैं। उसे उन कल्प्रिट्स को, उन दोषियों को, उन बलात्कारियों को ब्रदर्स कहकर बुलाना चाहिए था, भाई कहकर बुलाना चाहिए था और उनके सामने हाथ जोड़ने चाहिए थे और कहना चाहिए था कि भाई मुझे माफ़ कर दो और रुक जाओ।
ऐसा करने से वो अपनी ज़िंदगी भी बचा पाती और अपनी इज्जत भी बचा पाती। कभी भी एक हाथ से ताली नहीं बजती है और मुझे ऐसा नहीं लगता कि एक हाथ से ताली बजती है, उसकी भी उतनी ही गलती है जितनी कि उन लड़कों की गलती थी। ये जो कमेंट था बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया, बहुत ज़्यादा इसकी आलोचना हुई। आसाराम ने बाद में ये कहा कि उनके जो स्टेटमेंट थे उनको तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया, उनका वो मतलब नहीं था। इसके बाद 2013 में आसाराम के खिलाफ रेप केस दर्ज कराया गया। ये बात 6 अगस्त 2013 की है। आसाराम के गुरुकुल में पढ़ने वाली पीड़ित लड़की, इसकी तबीयत ख़राब हो जाती है, उसके पेट में दर्द होता है। आसाराम की एक साधक शिल्पी लड़की पर प्रेत का साया बताती है, कहती है कि तुम पे भूत प्रेत का साया है, तुम्हारी ऐसी तबीयत ख़राब नहीं है, तुम पर भूत प्रेत है। 7 अगस्त 2013 को जो साधक थी शिल्पी, उसने लड़की के घर फ़ोन लगाकर कहा कि लड़की की तबीयत ठीक नहीं है, आप उसे किसी बड़े शहर ले जाकर उसका इलाज करवाओ। 8 अगस्त 2013 की रात 10 से 11 के बीच लड़की के माँ बाप गुरुकुल पहुंच गए। उनसे फ़ोन पर बात होती रही इस बीच। 9 अगस्त 2013 की सुबह जो माँ बाप थे वो गर्ल्स हॉस्टल में लड़की को लेने आए। तब शिल्पी ने माँ बाप को बताया कि आपकी लड़की के ऊपर भूत प्रेत का साया है, जिसके बारे में हमने bapu से बात कर ली है और bapu ने आपको बुलाया। 9 अगस्त 2013 को लड़की अपने घर शाहजहाँपुर पहुंच गई अपने माँ बाप के साथ। तब उसके पापा ने पता किया कि bapu कहाँ पर है। पता चला कि वो 12 अगस्त 2013 को दिल्ली आएंगे, तो वो लोग भी 13 अगस्त 2013 को दिल्ली पहुंच गए इलाज करवाने के लिए। जब वो वहाँ पहुँचे तो पता लगा कि वो तो जोधपुर राजस्थान में है। तब एक शिवा नाम का जो सेवक था, जो bapu की सेवा में रहता था, उसने इन लोगों से कहा कि तुम जल्दी जोधपुर आ जाओ। ये लोग 14 अगस्त 2013 को जोधपुर के आगे एक मणाई गांव है जहाँ पर bapu आए हुए थे, तो ये लोग वहाँ पहुँच गए। जब ये लोग वहाँ पहुँचे तो गेट बंद था और सारे साधक बाहर खड़े थे। तब लड़की के पिताजी ने फ़ोन पर शिवा से बात की तो शिवा ने गेट खुलवा दिया। ये लोग अंदर गए तो bapu कुर्सी पर बैठकर सत्संग कर रहे थे। ये लोग भी वहाँ जाकर बैठ गए। कुछ देर बाद उन्होंने पूछा कि तुम कहाँ से आए हो, तो उन्हें लड़की ने बताया कि वो गुरुकुल में पढ़ती है। तो लड़की से इन्होंने कहा कि वो उसका भूत उतार देंगे। उसके बाद वो हमसे आध्यात्मिक और भविष्य से जुड़ी बातें करते रहे। फिर उस रात bapu ने अपने एक सेवक को भेजकर इन तीनों को, यानी कि माँ बाप और बेटी को, उनके पास बुलाया। फिर उन्हें इनकी कुटिया दिखाई गई और प्रसाद देकर आराम करने के लिए भेज दिया गया। ये उन्हीं के द्वारा दिए हुए कमरे में रुके हुए थे। अगले दिन यानी कि 15 अगस्त 2013 को भी उन्होंने इन लोगों के लिए खाना भिजवाया और सत्संग प्रवचन करते रहे। उस रात फिर bapu ने इन्हें अपनी कुटिया में बुलवाया। जब ये लोग वहाँ गए तो bapu ने पहले माँ बाप से बात की लड़की के, फिर उन्हें गेट के पास बिठा दिया। उनसे कहा कि यहाँ बैठकर जप करो, ध्यान करो और थोड़ी देर में चले जाना। bapu ने लड़की को कुटिया के पीछे चबूतरे पर बिठा दिया और इसे एक गिलास दूध पीने के लिए दिया।
उस दूध को पीने के बाद bapu ने माँ बाप को जाने को कहा, पर वो गए नहीं, वो वहीं बैठे रहे। थोड़ी देर में पापा तो चले गए उसके, लेकिन माँ वहीं बैठी रही। bapu सामने के दरवाजे से अपने कमरे में गए और थोड़ी देर में उसने अपने रूम की लाइट बंद कर दी और पीछे के दरवाजे से लड़की को अंदर बुलाया। फिर ये लड़की को अपने पास बिठाकर बातें करने लगा और फिर बीच में कहा कि अपने माँ बाप को देख कर आओ कि वो क्या कर रहे हैं। लड़की ने देखकर बताया कि माँ बैठी हैं और पापा चले गए हैं। फिर उसने रूम लॉक कर दिया, यानी कि bapu ने रूम लॉक कर दिया और लड़की के साथ छेड़खानी शुरू कर दी। वो चिल्लाने लगी तो उसने कहा कि मैं तुम्हारे माँ बाप को मरवा दूंगा और डरा धमकाकर उसने उसका मुंह बंद करवा दिया। उसके बाद उसने लड़की के साथ बहुत छेड़खानी की, बहुत गलत हरकतें की और लड़की बहुत ज़्यादा सहम गई थी, बहुत ज़्यादा डर गई थी और लगातार विरोध कर रही थी, लेकिन डर के मारे ज़्यादा चिल्ला नहीं रही थी। उसे डर था कि कहीं उसके माँ बाप को ये मरवा ना दे। ये सब कुछ एक से डेढ़ घंटे तक चलता रहा। रूम के बाहर उसके दो तीन नौकर भी थे, सेवक भी थे। जैसे ही लड़की बाहर आई, उसे आसाराम ने फिर से धमकी दी कि इसके बारे में किसी से कुछ भी मत कहना। फिर ये अपनी माँ के साथ अपने कमरे में आ गई जहाँ ये लोग रुके थे। सोलह अगस्त दो हज़ार तेरह को जो आसाराम बापू था वो वहाँ से दिल्ली निकल गया और ये लोग घर आ गए। जाने से पहले bapu ने इस लड़की के पिता से कहा कि इसे अभी अहमदाबाद या गुजरात भेज दो, यानी कि इसके आश्रम में जहाँ पढ़ती थी वहीं भेज दो। यहाँ ये सात आठ दिन अनुष्ठान करेगी, फिर मैं इसे छिंदवाड़ा पहुँचवा दूंगा। लेकिन इस घटना के बाद लड़की वहाँ पे रुकने के लिए राजी नहीं हुई, वो घर आ गई और घर आकर उसने माँ बाप को पूरी घटना बता दी। बाद में पीड़िता और उसके माँ बाप ने दिल्ली के कमला नगर थाने में उन्नीस अगस्त दो हज़ार तेरह को आसाराम के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई थी। आसाराम पर उस समय ज़ीरो नंबर की एफआईआर दर्ज हुई थी, जिसे बाद में जोधपुर ट्रांसफ़र कर दिया गया था। आसाराम के ऊपर पॉक्सो एक्ट की धारा आठ के तहत भी केस दर्ज हुआ था। इसके बाद इकतीस अगस्त दो हज़ार तेरह को मध्य प्रदेश के इंदौर से आसाराम को गिरफ्तार कर लिया गया। जोधपुर सेशन कोर्ट में आसाराम के खिलाफ केस चला। कोर्ट ने आरोप तय किए। आरोप पत्र में अट्ठावन गवाह पेश किए गए, जबकि अभियोजन पक्ष की तरफ से चौवालीस गवाहों ने गवाही दी। ग्यारह अप्रैल दो हज़ार चौदह से इक्कीस अप्रैल दो हज़ार चौदह के दौरान पीड़िता के, यानी कि उस लड़की के बारह पेज के बयान दर्ज किए गए। चार अक्टूबर दो हज़ार सोलह को आसाराम के मुलजिम बयान दर्ज किए गए। आसाराम ने लड़की के जितने भी एलिगेशंस थे उनको झूठा ठहराया और कहा कि वो तो नपुंसक है और वो इम्पोर्टेंट है, लेकिन बाद में उसके ये दावे असत्य पाए गए। इसके अलावा उसने बेल के लिए बहुत बार अप्लाई किया, लेकिन बारह बार उसकी बेल को खारिज कर दिया गया। जो लड़की थी उसके घर वालों को भी कई बार धमकियां मिली कि वो अपने जितने भी आरोप हैं उन्हें वापस ले ले, नहीं तो उनको जान से मार दिया जाएगा।
25 अप्रैल 2018 को जोधपुर की एससी एसटी कोर्ट ने उसे रेप चार्जेस के लिए दोषी पाया और लाइफ इम्प्रिजनमेंट यानी कि उम्र कैद की सज़ा सुनाई। इसके साथ ही पाँच लाख का जुर्माना लगाया गया जो कि उसे विक्टिम को यानी कि उस पीड़िता लड़की को देना था। उसके दो साथियों को 20 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई। उसके बाद इन्होंने राजस्थान हाई कोर्ट में अपील किया तो जो कोर्ट थी उसने एक को एक्यूज्ड की सज़ा को सस्पेंड कर दिया, लेकिन आसाराम की याचिका को खारिज कर दिया गया। लेकिन जो आशाराम के समर्थक हैं वो आज भी यही विश्वास करते हैं कि आशाराम को झूठे केस में फंसाया गया है और उनकी कोई भी गलती नहीं थी। दिसंबर 2013 में आसाराम के बेटे नारायण साईं को भी अरेस्ट किया गया यौन शोषण के आरोपों के लिए। दो सिस्टर्स थीं सूरत की जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि नारायण साईं और उसके पिता आसाराम ने उनका रेप किया आसाराम के आश्रम में सन 2000 में। जो बड़ी बहन थी उसने इल्ज़ाम लगाया कि आशाराम ने 1997 से 2006 तक मोटेरा के आश्रम में कई बार उसके साथ गलत काम किया। इसके अलावा जो छोटी बहन थी उसने नारायण साईं पर यह इल्ज़ाम लगाया कि 2002 से 2005 के बीच नारायण साईं ने उसका कई बार यौन शोषण किया। इनमें से एक बहन ने यह भी इल्ज़ाम लगाया कि जो आशाराम की वाइफ थी और जो उसकी बेटी थी, ये इन दोनों आदमियों को लड़कियों का शोषण करने में सहायता प्रदान करती थी। 26 अप्रैल 2019 को नारायण साईं को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। जब आशाराम पे इस तरह के इल्ज़ाम लगे तब उनकी उम्र करीब 72 साल की थी। फ़िलहाल वो जेल में रह रहे हैं, ऑर्डिनरी कपड़े पहना करते हैं। उनको एक बड़ा सा बैरक दिया गया है, स्पेशियस है, जिसमें अपने दो इनमेट्स के साथ यानी दो अन्य कैदियों के साथ रहते हैं। कोर्ट ने उन्हें परमिशन दी है कि वो अपने जोधपुर आश्रम का बना हुआ खाना खा सकते हैं, इसलिए उनके लिए खाना वहाँ से आता है, जो कि ज़्यादातर दाल होती है, चपाती होती है और सब्जी होती है। इस यही वो ब्रंच में खाते हैं, यही वो डिनर में खाते हैं। इसके अलावा वो फ्रूट्स खाते हैं और हर्बल टी पीते हैं। आसाराम को बहुत कम ही गुस्सा आता है जेल में, लेकिन हमेशा वो इंसिस्ट करते हैं कि उन्होंने कोई भी गलत काम नहीं किया है और उनको ज़बरदस्ती फंसाया गया है। उनको करीब पंद्रह डिवोटीज़ यानी कि पंद्रह भक्तों से मिलने की परमिशन है जेल में। ज़्यादातर उनके जो डिवोटीज़ हैं वो बिज़नेस इंटरेस्ट के कारण उनसे मिलने के लिए वहाँ पर आते हैं, वो अपनी बिज़नेस में सफलता के राज पूछने उनके पास आते हैं।
अपनी नेचुरल मृत्यु तक आसाराम अब हमेशा जेल में ही रहेंगे। उनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट जो मिला है वो पूरी ज़िंदगी के लिए मिला है। अब वो जेल से कभी भी बाहर नहीं निकल सकते हैं इस तरह से, यानी कि छूट कभी भी नहीं सकते हैं वो। उम्मीद है कि आपको मेरी स्टोरी पसंद आई होगी। अगर आपको इसके बारे में और कोई जानकारी है इस केस के बारे में तो प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताएं और आपको मेरी स्टोरी कैसी लगी इसके बारे में प्लीज़ ज़रूर कमेंट करें। Thank you so much for watching my channel and appreciating my stories. Thank you so much.